भारत का GDP Growth नेगेटिव है, लेकिन क्या फर्क पड़ता है, क्योंकि GDP है क्या ये हमें मालूम ही नहीं है। GDP समझने के लिए आपको कोई बड़ा इकोनॉमिस्ट होने की जरूरत नहीं है, एक आम आदमी, एक चाय वाला भी इसे समझ सकता है। Today in the next three minutes हम एक चैलेंज लेने वाले हैं, आपको सबसे आसान भाषा में GDP क्या होता है ये समझाने का चैलेंज। और इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स के बारे में तो सभी बात करते हैं, आज कुछ सॉल्यूशंस के बारे में बात करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आपके फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर कीजिए। हम ऐसे ही भारत के बारे में सॉल्यूशन ओरिएंटेड वीडियोस बनाते हैं। अगर आपको हमारा काम पसंद आता है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस कीजिए। इमेजिन आप एक चाय की दुकान चलाते हैं और चार जगहों पर आप हर दोपहर चाय भेजते हैं। एक सोसाइटी है, एक प्राइवेट कंपनी है, एक गवर्नमेंट ऑफिस है और आपके साइड की दुकान से आपका एक सेटिंग है कि वो सिर्फ कॉफी बनाएगा और आप चाय। अगर उसके पास चाय का ऑर्डर आता है तो वो आपसे चाय लेगा और आपके पास कॉफी का ऑर्डर आएगा तो आप उससे कॉफी। अब प्रॉब्लम यह है कि कोविड की वजह से सोसाइटी में लॉकडाउन है और प्राइवेट कंपनी बंद हो गई, तो पिछले तीन महीनों से वहां से आने वाला बिजनेस बंद। वेरएज गवर्नमेंट ऑफिस में एक कोविड टेस्टिंग सेंटर शुरू हुआ, वहां पर डॉक्टर्स आने लगे, लोग बढ़ने लगे, तो चाय के ऑर्डर्स भी बढ़े। बट आपके मेन क्लाइंट्स पहले दो थे, उनसे ज्यादा बिजनेस आता था। Now understand that चाय की दुकान is our country's economy and chai is the sum total of all the goods and services we produce during a year. आपके जो चार क्लाइंट्स है वो है आपके engines of growth, private consumers, investments यानी कंपनीज, गवर्नमेंट और आपके net exports. twenty-three point nine percent negative growth, इस नंबर का मीनिंग क्या है? अप्रैल, मई और जून इन तीन महीनों में हमारे यहां पर जितने गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस हुए वो लास्ट ईयर के इस क्वार्टर के कंपैरिजन में twenty-three point nine percent कम थे। पॉइंट यह है कि यह ऐसा टाइम था कि पूरे इंडिया में लॉकडाउन था, हम में से काफी सारे लोग घर पे बैठे हुए थे, तो नेगेटिव इंपैक्ट होने वाला ये तो एक्सपेक्टेड था, लेकिन इतना बुरा होगा ये एक्सपेक्टेड नहीं था। बट हमें ये एक्सेप्ट करना होगा कि हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ पहले से ही स्लो हो रही थी और ये एक बड़ा कंसर्न है। ये जो नंबर्स हम देखते हैं उसमें अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर यानी जो एक्चुअल में लोग रास्ते पर चाय, डोसा, वड़ा पाव बेचते हैं या फिर आपके घर में काम करने वाली बाई, उन पर होने वाला इंपैक्ट अकाउंटेड नहीं है। ये सारा इंपैक्ट जब हम कैलकुलेट करेंगे तो शायद ये नंबर और भी बुरा हो सकता है and that is something we should actually worry about, क्योंकि इसकी वजह से जो लोग ऑलरेडी सेल्फ सस्टेनेबल थे, जो लोग खुद से पैसे कमा रहे थे, वो शायद पावर्टी में वापस चले जाएं। तो हम क्या कर सकते हैं? आरबीआई के ex governor doctor Raghuram Rajan sir ने हमारी चाय की दुकान को बचाने के लिए कुछ सॉल्यूशंस बताए। नंबर वन, इस डिफिकल्ट सिचुएशन में कस्टमर्स कम है, इसलिए चाय की दुकान अगर बंद हो गई तो बाद में चाय ही नहीं मिलेगी। तो यहां गवर्नमेंट ने चाय वाले को हेल्प करना जरूरी है, क्योंकि अगर चाय वाले को पैसे नहीं मिलेंगे तो फिर वो चाय पत्ती खरीदना बंद कर देगा। He will reduce his staff and this chain will go on and the economy will keep on suffering. लेकिन अगर उसे थोड़ा एडवांस मिले, गवर्नमेंट कहे कि ये पैसे रखो लेकिन चाय की दुकान चालू रखो, तो उसे थोड़ा सा रिलीफ मिलता है, उसे थोड़ा सा टाइम मिलता है, तो चाय वाला रिकवर कर सकता है। This is the economic stimulus that we need from the government to make sure that when COVID is under control, our shop gets back on its feet as soon as possible. Number two, ये टाइम इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने में यूज हो सकता है। इससे दो मेन फायदे होंगे। कंस्ट्रक्शन जैसे फील्ड में जहां पर बहुत सारे जॉब लॉसेस हुए, उन लोगों को जॉब्स मिलेंगे, सीमेंट और स्टील यूज होगा और आने वाले टाइम में इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से हमारे बिजनेसेस को हेल्प होगी। बेसिकली अगर ट्रांसपोर्ट अच्छा होने की वजह से रॉ मटेरियल्स चाय की दुकान तक पहुंचने की कॉस्ट कम हो गई तो रिकवरी जल्दी होगी। नंबर थ्री, ये सारा काम करने के लिए पैसे लगते हैं, और पैसे कैसे आते हैं? लोन लेकर आते हैं या फिर रेवेन्यू बढ़ाकर आते हैं। तो हमारे देश के फंड्स बढ़ाने के लिए क्या हो सकता है? We need to increase our exports and take help of the private sector to save small businesses. इस पीरियड में जिन बिजनेसेस ने अच्छा परफॉर्म किया है, फॉर एग्जांपल रिलायंस या अमेजॉन, वो छोटे बिजनेसेस को हेल्प कर सकते हैं because they can afford it. And that's our message for all of you as well. क्योंकि सिचुएशन बुरी है ये तो सभी कहते हैं, लेकिन एक स्टेप आगे जाते हैं और पूछते हैं कि हम क्या कर सकते हैं। So think about how you can save the economy. Pay it forward. Maybe आप आपके भाई को एडवांस में सैलरी दे सकते हैं, शायद उसके खाने का टेंशन कम हो जाएगा। मे बी आप मिलाप पर किसी को पचास रुपए का माइक्रो लोन दे सकते हैं। मे बी आप इंस्टाग्राम पर छोटे बिजनेसेस से ऑर्डर करके उन्हें एक और दिन सर्वाइव करने का चांस दे सकते हैं। So if you agree with us then please share this video with your friends, क्योंकि इस वीडियो पर आने वाली एड से हम जो भी पैसे कमाने वाले हैं वो सारे पैसे हंड्रेड परसेंट हम डोनेट करने वाले हैं। ये सारा पैसा हम हमारी Economy को बचाने में डालने वाले हैं। I know that this is not going to be a big amount, but anything is better than nothing. G D P तभी रिवाइव होगा जब इंडिया में सर्टेनिटी वापस आएगी, लोगों के पास चाय खरीदने की पावर वापस आएगी। सिचुएशन बुरी है, काफी बुरी है, and the first step to change any situation is to accept that it exists. Media हमें जितना डिस्ट्रैक्ट करती है उतना ही हमें फोकस्ड होना है। प्रॉब्लम्स अगर हमारे हैं तो सोल्यूशन भी हमें ही ढूंढना है। कंप्लेन तो सभी करते हैं, हमें एक स्टेप आगे जाना है, क्योंकि एक के करने से क्या फर्क पड़ता है, लेकिन एक एक के करने से बहुत फर्क पड़ता है। और इन दोनों लाइंस में सिर्फ एक का फर्क है, and that's the reason why फर्क पड़ता है।